जो बोले ना अच्छे से जाएं अच्छे से आएं क्रपा दन्ना गुट मॉर्निंग एवरीवन स्वागत है सभी का बाइक अपनी ये तैयार है बद अब निकलना कोली के तरह फुर हो जाना तुझे लो गुट मॉर्निंग और शोरूम खुल गया भाई कि सबसे पहले आप रशान्त फिर आया मैं फिर आया वह कि अब करें पहली वार इस्ट्रेशन्स ओन टाइम हुए कि थोड़े से कहेंगे बुनियादी चेंजेज हैं आके से यह जी परेली के लिए वह भी राइड होगी मैंने ग्रूप पे लिखा था उसका रेइस्ट्रेशन अब दो दिन पहले ही हो जाए तो जी हेलो जी नमस्कार और जैसरी राम स्वागत है सभी का चैनल के आपके लिए टेस्ट वीडियो में मैं आपका हो स्टार्सेक शिवम् हमारी जो राइड है सुबह शुरू होने वाली थी जैसे कि हमें पताया गया था कि सुबह चार बज़े आपको शोरूम आना है देन हम साड़े चार या पौने पांच बज़े तक मैक्सिमम शोरूम से फ्लैग आफ करके निकल जाएंगे लेकिन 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 जैसे हम पूरे के पूरे लगबग साड़े पांच बज़े एक्जैक्टली निकल रहे हैं हम लगबग 30-40 मिनट लेट हैं ज्यादा लेट नहीं है वहम कवर अप कर सकते हैं लेकिन अभी फिर भी थोड़ा बहुत डिस्टेंस कवर करने में कॉडिनेशन करने में थोड़ा बहुत टाइम लगी रहता है तो आप अगर इस वीडियो को यहां तक भी देख रहे हैं और मेरी बास सुन पा रहे हो तो फटावट पर यहीं पर लाइक ठोक दो और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो कॉमेंट करके बताना हमारी पिछली वीडियो में क्या अच्छा लग अच्छा आप मेरे लिए कॉमेंट बॉक्स में डाल सकते हो वीडियो के अब हम बात करेंगे अपने रूट प्लैन के बारे में हमारा जो रूट प्लान होने वाला है वह होगा यहां से बरेली से डारेक्ली पीली बीड बाइपास होते हुए हम लेंगे नैनिताल का रूट यह क्योंकि हम डारेक्ली नैनिताल नहीं जाने वाले हम नैनिताल से अलग एक आउट ओफ बीड लोकेशन पर स्टे करने वाले हैं यह हमारा डमरू चौक आ गया यहां से हम लेंगे राइट और यह हम सीधे जाके पीली बीड बाइपास पहुँच गए अब यहां से थोड 4V, 2V एंड एक अपाचे 310RR हमारी लाइन फोर्मेशन कुछ इस प्रकार थी जिसमें सबसे आगे चल रही थी हमारी रोन इन जो के हमारे एड्मिन साब चला रहे हैं उसके पीछे चल रही है आर आर उसके पीछे में हमारे पीछे अपाचे ऐसे ही हमारी दस बाइकों का ला बहुत्त हुआ रहार इन जो घृट तब थी हमारे पांचुन पाच प्रेटों को तब टो और आप लंगा है आप लोग लोग और रही हमारी प्लोग लगा यहां मारी बाहे है बड़ों को खाड़। यह अपना लगो 22-23 किलोमेटर पर और यह जिननों वो पता है जगा और दूसरा उनसे ब्रेटफास्ट का पूछना है दो चीजे हैं और तीसरा कल रात तक दसवा आदमी कनफर्म नहीं हो रहा था दो यह हमारा पहला ओफिशिल स्टॉप सिंधभा पर परांठा चाहे है अपना पहला स्टॉप यह कौन सी जगए है सिंधभा पर अपना पहला स्टॉप थोड़ा साथ शीषे में रिख सकता है अब अब पर नहीं देख रहा हूं नस्ता आ चुका है यहां कि अपना चाय और परांड़ा देज्वान ओ मैं नाव यू कन सी मी देख लिया हूँ है सही अगरा है जो न उड़ चुका है अल्मस्ट देर यहां तो यहां थोड़ा सा शूट करने के बाद हमने लेट लपेटा अपना पूरा नाश्ता और यह थोड़ा सा हेलमेट का शूट अब यहां से निकलेंगे टेप अफ शॉट लेने के लिए थोड़ा सा पीछे रह गया तो यहां से मैं अपनी स्पीड बढ़ाई है थोड़ी सी और मैं आगे जाके अब सब लोगों को कैच करूँगा अभी मेन दिक्कत पता है इसमें क्या हुई है जाते टाइम मेरे को मेरी आँखों से मेरे फोन की स्क्रीन नहीं दिख रही थी जिसकी वज़े से मैं चेक ही नहीं कर पा इस टोल का नाम मेरे को पता नहीं है लेकिन आँ बाइक का तो टोल लगता नहीं है तो यहां से फटावट से निकल लो चुप चाप यहां पर भी आगे बढ़के थोड़ा साम हॉल्ट लेंगे अपने को राइडर्स जो हमारे आगे और पीछे हैं उनको देखेंगे कि वो कहां हैं कितनी दूर रह गए हैं उसके बाद आगे बढ़ेंगे लो जी एक छोटा सा कोई शहर है पतानी किस क्या नहीं है इसे देगा लेकिन छोटा सा गाओं टाइप गाओं है शायद आइटिंक लेकिन क्रोसिंग यहां पर बहुत ज्यादा है लो भाई मैंने लिख ब्रुक के सबका एक फ्लाइबाइ शोट ले लिया ताकि सब लोग कैमरे में आ सकें और सबको दिखा भी सकों कि बाई कितने राइडर्स थे और इस फ्लाइबाइ को रिकॉर्ड करने के चक्कर में महीं पीछा रह गया तो अब मैं उनको कवर कर रहा हूं टोटल डिस्टेंस जो अभी तक हमने कवर किया है वो 92 किलो मिटर्स का किया है बरेली से यह मीटर में आपको दिख रहा होगा यह पहला राइडर मिल गया यह बात तो शूर है जब आप ग्रूप में राइड पर निकलते हो ना तो बहुत अच्छे अच्छे रियक्शन मिलते हैं यह टेंपों बच्चे में देते हैं उन्हों हमने इनके हाई हेलो का रियक्शन नोट किया और सुन्दर सा मंदिर मिला हम है और यह जो हाईवे आप लेकिन अभी थोड़ा ना हैंडल थोड़ा नीचे है मैं सोच रहाँ इसको अप करा लूँ थोड़ा सा हैंडल को ताकि सैडलिंग करने में और आसानी हूँ काफी एजी रहता है मतलब बैक में इस्यू नहीं आता थोड़ा बहुत भी कोई भी जटका नहीं लगता और हल्दवानी से हर्षित कश्यप मिलेते भाई इनको मैं टॉफी अदी ये मेरे को चैनल नाम वगरा पूछ रहे तो मैंने सोचा इनको टॉफी मिलनी चाहिए ये मेरा चैनल सब्सक्राइब करेंगे आगे जाके और हाथ पे भी लिखके लेके गए तो मैं शूट नहीं कर पा हाया हाथ पे नाम लिखके लेके गए ये पैन ढूंड के लाए थे और यहां चला बहुत चारा डिसकेशन बाई साब किसी चीज के लिए शोड बहुत ज्यादा है इसलिए इतना ही बता पाऊंगा कि हमारा सेकंड स्टॉप है हल्दवानी हम पहुंच चुके है हल्दवानी के अंदर से पहले शहर को पूरा क्रोस किया उसके बाद एक अलग से रास्ता जाता है जो है काला डूंगी फोरेस्ट रोड जो की नहीं ताल भी जाता है और काफी अच्छा रस्ता होने वाला आप व्यू को एंजॉय करना आप बस अब यहां तिराये पर पूछेंगे समझ में नहीं आया कौन से सिस्टम के हम चले हैं यहां से देखा हम उन भाईया ना बताया और लेफ्ट और हम जा रहे हैं राइट यह एक आई है सूखी नदी इसको भाई तुमारा दिखायागा सैडलिंग करते हुए लेफ्ट और राइट जोनों तरफ यहां पर भी कोई पानी वानी नहीं था कर्मियों में कहान से पानी आएगा मेरे ख्याल से यह बरसाती नाले हैं जो मैनमेड होते हैं ऐसा कुछ अब यहां से एक्जेक्ली शुरू होता है फॉरेस्ट रेंज जो कि पूरा जंगल के बीतर सा रास्ता है और काफी अच्छा लग रहा है आप ख शह या सात बजे के बाद बैरियर डाउन हो जाता है आप यहां से नहीं जा सकते टूविलर लेके फॉर विलर मेभी अलाओड होता होगा लेकिन टूविलर के लोंना ने साफ मना कर दिया ताकि नहीं होता अलाओड आपने जबी भी रात की साइट सींग वाली देखी होगी अब यहां पर हम भी बैक बांदे हुए हैं इन्होंने भी बैक बांदे हुए हैं और कुछ ट्रेवलर टेम्पो भी जाते हैं तो यह सब लोग ने निताल जाने वाले हैं यह तो शौर है यहां हम थोड़ा सा बचेंगे इस से और फिर से आगे निकलने की कोशिश करेंगे लेकिन पहले आप देख लेते हैं जासी कोर्नर पर आते हैं आपको दोनों तरफ का दिखाई देता है तो आप देख कर ही आगे ओवर टेक करें तो यहां देखो हमारा एके line up हम सारी bike नाइन से चल रहे हैं अब मेरे camera में भी आपको दिखाई देंगी सारी bike ने एक एक के पीछे चलेंगी और यह देखो corners पे आपको exactly पता चलेगा और यह video अल्रेडी बहुत जादा लंबी हो चुकी है तो हम इस video को यहीं पे समाप करेंगे इसका part 2 निकालेंगे जो कि आपको next video में मिलेगा ठीक है यहां पे हम cornering करते हुए पहार चड़ रहे हैं इसके आगे का पूरा scene कहां गए हैं कहां stay किया है क्या क्या मस्ती हुई है क्या क्या मजाग हुआ है सब आपको देखने को मिलेगा तो यहीं पे इस video को खतम करते हैं और मिलते हैं अगली video में तिल देन जैश्री राम वीडियो को यहीं पे लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना जैश्री राम सभी को बाई बाई